Hello everyone, welcome back to our channel future study. इसमें जो हिंदी सब्जेक्ट है स्टूडेंट के पास Hindi A all UG course student semester second के, इसमें हिंदी भाषा और संप्रेषण और संचार, इसके इम्पोर्टेंट क्वेश्चन विद आंसर आपको इस वीडियो में हम कराने जा रहे हैं। तो सबसे पहले आपको देख लीजिए, इसमें जो आपका चैप्टर थर्ड यूनिट सेकंड का उसके इम्पोर्टेंट क्वेश्चन हमने ले रखे हैं। इससे पहले हमने यूनिट आपकी फर्स्ट कंप्लीट कराई है एंड यूनिट सेकंड का chapter first and second complete हो चुके हैं। ये थर्ड की बात की जा रही है, ठीक है। और ये पीडीएफ आप देख सकते हैं, अच्छे नोट्स है, आप इसी से स्टडी कर सकते हैं। इसमें हम आपको तीन क्वेश्चन का आंसर बताएंगे, तीन क्वेश्चन का आंसर इसी वीडियो में मिलेंगे एंड आने वाली नेक्स्ट वीडियो में बाकी के क्वेश्चन का आंसर मिलेंगे इसी चैप्टर के। अगर आप चाहें तो इस पीडीएफ को परचेस भी कर सकते हैं। इसको सिर्फ परचेस करने के लिए ओनली फिफ्टी रुपये, पचास रुपये में आप इसे परचेस कर सकते हैं। कैसे परचेस करना है तो आपको हमारे व्हाट्सएप पर मैसेज करना है कि हमें इस पीडीएफ को परचेस करना है, तो आप कर सकते हैं। और एक दिन आपको इस पीडीएफ को पढ़ने के बाद ही ऐसे इतने अच्छे पॉइंट है कि आपको समझ में आ जाएंगे और आप आंसर लिख सकते हैं और पेपर में ये क्वेश्चन जरूर आएंगे। पूरे सिलेबस के अकॉर्डिंग आपका पूरा सिलेबस इस पीडीएफ का अंदर कंप्लीट है। तो हम एक एक करके आपका जो वीडियो भी कंप्लीट कराने की कोशिश कर रहे हैं, ठीक है। तो आपको समझ में आ गया। चलिए हम इसमें क्वेश्चन क्या है आपका, देखिए सबसे पहले अनुच्छेद से आप क्या समझते हैं, अनुच्छेद का अर्थ, परिभाषा और स्वरूप स्पष्ट कीजिए। सेकंड क्वेश्चन है अनुच्छेद लेखन का महत्व, विशेषता, प्रकार का वर्णन कीजिए। थर्ड क्वेश्चन जो आपका बनेगा, पल्लवन और अनुच्छेद लेखन में क्या अंतर है। ये तीन क्वेश्चन का आंसर आपको इस वीडियो में कराएंगे। इसके बाद बाकी के क्वेश्चन जो रह जाएंगे वो नेक्स्ट वीडियो में कंप्लीट करा देंगे, ठीक है। तो देखिए आंसर यहाँ से स्टार्ट है आपका। अनुच्छेद लेखन की परिभाषा, तो इसकी परिभाषा आप देख सकते हैं क्या है, इसको क्या कहते हैं, कैसे। किसी एक भाव या विचार को व्यक्त करने के लिए लिखे गए संवाद तथा लघु वाक्य समूह को अनुच्छेद लेखन कह, कहते हैं। तो अनुच्छेद किसे कहते हैं, किसी भी समूह या किसी भी विचार या किसी को व्यक्त करने के लिए आप कुछ वाक्य लिखते हैं, कुछ लघु वाक्य समूह होते हैं ना, उसी को अनुच्छेद कहते हैं। कि मतलब कुछ नोट्स लिखते हैं ना, शॉर्ट नोट जिसे कहते हैं। अन्य शब्दों में किसी घटना, दृश्य एवं विषय को संक्षिप्त लेखनी, मतलब कि देखिए, और दूसरे शब्दों में आपको बताने की कोशिश की जाए, किसी घटना या किसी दृश्य के बारे में आप संक्षिप्त नोट्स लिखते हैं ना, उसी को अनुच्छेद कहते हैं। लेखन शैली में प्रयुक्त किया जाता है उसे अनुच्छेद लेखन कहते हैं। तो अनुच्छेद लेखन कहते हैं। तो आपको समझ में आ गया। इसके आगे देखिए अनुच्छेद लेखन क्या है, किसी भाव या विचार को व्यक्त करने के लिए लिखे गए लघु वाक्य समूह को अनुच्छेद लेखन कहते हैं। तो किसी भी भाव विचार को आप अभिव्यक्त मतलब दूसरों के सामने रखने के लिए जो आप लघु वाक्य लिखते हैं ना, उसी समूह को अनुच्छेद लेखन कहा जाता है। तो आपको समझ में आ गया अनुच्छेद लेखन क्या है।
इसका वास्तविक उद्देश्य महत्वपूर्ण बिंदुओं को व्यक्त करना है जो एक या कई वाक्यों के माध्यम से होता है। तो मतलब इसका उद्देश्य क्या होता है कि जो आपके बिंदु होते हैं ना उसको व्यक्त करना, वो एक माध्यम से भी हो सकता है या कई वाक्य माध्यमों के द्वारा भी से आप कर सकते हैं इसका अनुच्छेद लेखन को। इसके आगे देखते हैं, अनुच्छेद हमेशा एक विषय के बारे में लिखा जाता है। जैसे कि विषय बदलता है हम अनुच्छेद भी बदल देते हैं। एक ही वाक्य वाक्य और अनावश्यक नहीं होता। तो मतलब यहाँ कहा जा रहा है कि जो अनुच्छेद होता है ना सिर्फ एक ही वाक्य के अकॉर्डिंग लिखा जाता है। जैसे कि, कि आपका विषय चेंज हो गया तो अनुच्छेद भी बदल दिया जाता है और वो एक ही वाक्य में जरूरी नहीं होता, ठीक है। तो आपको यहाँ सिंपल भाषा में अगर हम कहें तो अनुच्छेद क्या है, किसी भाव या विचार को व्यक्त करने के लिए लिखे गए लघु वाक्य समूह को अनुच्छेद लेखन कहा जाता है। आपको अनुच्छेद समझ में आ गया होगा इतना, मतलब कि जैसे आपके पेपर में लास्ट क्वेश्चन आता है कि किसी भी दो पंक्ति पर संक्षिप्त नोट्स लिखे, निबंध टाइप का जो आप लिखते हैं ना उसको ही अनुच्छेद कहा जाता है। अब देखिए अनुच्छेद की कुछ प्रमुख विशेषता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आएगा पेपर में कि इसकी विशेषता बताइए या अनुच्छेद के महत्व बताइए या इसके लाभ बताइए, तो आपको ये पॉइंट लिखने होते हैं। तो देखिए अनुच्छेद लेखन में भावों या विचारों को एक बार में एक ही स्थान पर व्यक्त किया या लिखा जाता है, इसमें अन्य विषय के विचार नहीं रखते। तो अनुच्छेद में क्या होता है कि जैसे कि एक ही जगह पर एक ही स्थान पर सिर्फ एक ही विषय के बारे में बताया जाता है, इसमें अन्य विषय के बारे में विचार नहीं किया जाता। इसका सेकंड पॉइंट है, अनुच्छेद के वाक्य समूहों में उद्देश्य की एकता होती है और इसमें जो समूह के उद्देश्य की एकता होती है। बिना प्रसंग की बातों को निकाल दिया जाता है, जो बिना मतलब की बातें होती है वो सबको बाहर निकाल दिया जाता है। केवल जो महत्वपूर्ण बातें हैं उन्हें ही अनुच्छेद में रखा जाता है, जो इम्पोर्टेंट पॉइंट होते हैं उन्हें ही रखा जाता है। थर्ड पॉइंट है इसका, अनुच्छेद के सभी वाक्य एक दूसरे से जुड़े हुए और संबंधित होते हैं। मतलब जो उनके वाक्य होते हैं ना एक दूसरे से जुड़े हुए, सबका संबंध एक दूसरे से होता है। वाक्य छोटे तथा एक दूसरे से अलग हुए होते हैं, तो जो वाक्य छोटे होते हैं और एक दूसरे से अलग होते हैं। अनुच्छेद एक स्वतंत्र और पूर्ण रचना है जिसका कोई भी वाक्य बिना आवश्यक के नहीं जुड़ा होता। तो ये क्या एक स्वतंत्र पूर्ण रचना है और इसमें जो वाक्य जरूरी है सिर्फ उसी को लिखा जाता है, बिना आवश्यकता के कोई भी वाक्य नहीं जुड़ा होता। उच्च उच्चतम कोटि के अनुच्छेद लेखन में विचारों को क्रम में रखा जाता है कि आरंभ, माध्यम और अंत आसानी से पता चल जाए और किसी पाठक को समझने में कोई दिक्कत ना हो। तो मतलब कि अच्छे अनुच्छेद का लेखन मतलब कि जैसे पहले फर्स्ट है, फिर उसके बीच का, फिर उसके एंड का निष्कर्ष। जैसे कि आप A to Z A B C D लिखते हैं तो ए से बी सी डी ऐसे करते हैं ना, ये थोड़ी ना ए के बाद लिख दिया, ई लिख दिया तो एफ लिख दिया, तो ये सीरियल वाइज क्रम में रखा जाता है, ठीक है। तो आपको समझ में आ गया। इसके आगे देखते हैं, अनुच्छेद सामान्य लघु रूप वाले होते हैं, ये सामान्य लघु रूप के होते हैं, किंतु इसका संक्षेप या विस्तार रूप विषय वस्तु पर निर्भर रहता है। लेखन के संकेत बिंदु के अनुसार ही विषय वस्तु का क्रम तैयार होना चाहिए। तो मतलब कि जो आप जिस टाइप से आप लिखने की कोशिश कर रहे हैं उसके संकेत दे रहे हैं, उसी टाइप से जो आपके विषय वस्तु का क्रम तैयार किया जाता है, ठीक है। और ये एक लघु रूप में आपको लिखा जाता है, लघु वाक्य होता है उसको अकॉर्डिंग लिखा जाता है। इसका नेक्स्ट पॉइंट है, अनुच्छेद की भाषा कठिन ना होकर सरल और सुस्पष्ट होनी चाहिए। मतलब ऐसा होना चाहिए कि सामने वाले कुछ व्यक्ति को पढ़ने के बाद उसे समझ आ जाए। तो आपको ये समझ में आ गया। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ से स्टार्ट हो रहा है, अनुच्छेद लेखन करते समय ध्यान रखने योग्य बातें। आपके पेपर में क्वेश्चन आ सकता है कि अनुच्छेद लिखते समय कौन-कौन सी बातों का ध्यान रखना चाहिए या किससे हमें नुकसान हो सकता है, तो वो क्या चीज़ें हमें नहीं करनी चाहिए, तो ये आप पॉइंट लिखेंगे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, याद रखिएगा। अच्छे अनुच्छेद लेखन में स्वयं प्रथम रूपरेखा और संकेत बिंदु आवश्यक बनाना चाहिए। कुछ प्रश्न पत्रों की रूपरेखा और संकेतित बिंदु पहले से तैयार होते हैं। लिखने वाले को चाहिए कि वे उन रूप रेखाओं और बिंदुओं को ध्यान में रखकर ही अपना अनुच्छेद लेखन करें। तो इसमें एक अच्छे अनुच्छेद में ये बताया जा रहा है कि उनकी रूपरेखा तैयार होनी चाहिए, कुछ ऐसे बिंदु होने चाहिए जिसके वो पहले से संकेत हो, और लिखते समय इन रूपों को, उनकी विशेषताओं को अपने अंदर लेना चाहिए, इन बिंदुओं को रख के ही अनुच्छेद लिखना चाहिए एक अच्छे तरीके से। सेकंड पॉइंट है इसका, अनुच्छेद में एक विषय के एक पक्ष का वर्णन करना अति उत्तम होता है। मतलब कि एक विषय के बारे में, एक ही पक्ष के बारे में अनुच्छेद के विषय में बताना चाहिए। किसी भी विषय के दो पक्ष होते हैं तो एक सकारात्मक और दूसरा नकारात्मक, तो पहले ही यह विचार कर लेना है कि कौन सा पक्ष लिखना है। मतलब कि आपको पता है किसी भी चीज़ के दो होते हैं, एक नकारात्मक एक सकारात्मक, तो आपको सबसे पहले माइंड में ये सेट करना है कि आपको किस पॉइंट के ऊपर लिखना है, सकारात्मक के ऊपर लिखना है या नकारात्मक के ऊपर लिखना है। यह इसलिए भी आवश्यक हो जाता है क्योंकि अनुच्छेद में लिखना और शब्दों की संख्या सीमित होती है। इसमें जो लिखने की सम, समस्या होती है ना, जो संबंध होते हैं या आप कह सकते हैं सीमित होती है संख्या की, आपको 500 वर्ड का अनुच्छेद लिखना है तो 500 ही लिखना है, ये नहीं कि आपको 600 से 700 कर सकते हैं। तो जितना वर्ड लिमिट होता है उसी को अकॉर्डिंग लिखना चाहिए। तो पहले से पता होगा जब ही ना, अगर नहीं पता है तो आप कहानी भर के बनाते लिखते जाएंगे और पता लगे आपने 2000 वर्ड लिख दिए और पाँच पाँच सौ वर्ड का मांगा गया था, तो इससे आपके नंबर कटते हैं, याद रखिएगा। जितना मांगा जाता है उसी को अकॉर्डिंग लिखना चाहिए। थर्ड पॉइंट है, लिखते समय इस बात का ध्यान रखना चाहिए कि अनुच्छेद की भाषा सरल एवं सुस्पष्ट हो और पढ़ने वाले को प्रभावशाली लगे ताकि समीक्षा प्रभावित हो। तो मतलब आपको उनकी जो, आपको यहाँ क्या है, इस बात का भी ध्यान देना चाहिए कि जो इनकी लैंग्वेज होती है एकदम सरल हो, सुस्पष्ट हो, कि जो पढ़ने वाले को अच्छी भी लगे, प्रभावशाली भी लगे, उसे समझ भी आ सके। विराम चिन्ह और कोमा का प्रयोग आवश्यकता अनुसार करना चाहिए, और विराम चिन्ह भी करना चाहिए, कोमा का प्रयोग भी करना चाहिए जितनी जरूरत है उसके अकॉर्डिंग।
अनुच्छेद लेखन में कभी भी दोहराव की स्थिति भी होनी चाहिए। एक ही बात का जिक्र कई बार ना होकर एक बार ही हो तो अच्छा। यदि अनुच्छेद में शब्दों का बार बार दोहराया होगा तो दिए गए सीमित शब्दों में लिखने वाले का संदेश समीक्षक तक स्पष्ट रूप से नहीं पहुंच पाएगा। तो यहाँ ये कहा जा रहा है कि जो अनुच्छेद आप लिखते समय एक चीज़ का ध्यान रखना चाहिए कि एक ही शब्द को बार बार रिपीट नहीं करना चाहिए। अगर आपने बार बार उसको रिपीट किया तो ये होगा कि जो आपके वर्ड लिमिट है वो उससे ज़्यादा हो जाएंगे, जिसको आपको उस समीक्षा को उसको भेज रहे हैं जिसे उसे समझने में कठिनाइयाँ हो सकती है कि एक ही चीज़ बार बार देख के वो बोरिंग सा महसूस करेगा। ठीक है, इसके आगे फोर फाइव पॉइंट देखते हैं। अनावश्यक रूप से लेखन का रूप विस्तृत नहीं होना चाहिए, लेकिन ऐसे भी ना हो कि विस्तृत और संक्षेप रूप के ध्यान में विषय से ही अलगाव हो जाए। ये ध्यान रखना होगा कि अनुच्छेद का जो विषय लेखन उसी पर हो। तो इन ये भी बताया जा रहा है कि जो उसके आप किसी भी विषय के अकॉर्डिंग लिख रहे हैं तो ध्यान में रखना चाहिए कि जो विषय के बारे में आप लिख रहे हैं उसी के अकॉर्डिंग लिखा जाए, ये ना कि एकदम से उसे अलग कर दिया जाए तो उससे उसका बेनिफिट नहीं होता है। इसका सिक्स पॉइंट है, लिखते समय शब्दों की सीमित आवश्यकता को ध्यान में रखना आवश्यक है। एक अच्छे अनुच्छेद दो से एक सौ से एक सौ बीस शब्दों में लिखे जा सकते हैं। यदि शब्दों की समय सीमा को ध्यान में रखा जाए तो अनुच्छेद के अंदर महत्वपूर्ण बातें ही लिखी जाएगी। तो एक ये भी सीमित मात्रा में होती है कि सौ से एक सौ बीस के वर्ड में ही लिखे जाते हैं एक अच्छा अनुच्छेद। अगर ये आपको ध्यान में होगा तो सीमित मतलब मेन मेन पॉइंट हेडिंग आपको लिखना है इसके अंदर, फालतू की रामायण नहीं डालनी होती है। नेक्स्ट पॉइंट है, लिखने वाला का अनुच्छेद एक ही रूप में होना चाहिए। पढ़ते समय पाठक को ऐसा ना लगे कि वह किसी और अनुच्छेद को पढ़ते पढ़ते दूसरे विषय पर पहुंच गया। ऐसे में पढ़ने वाले को ध्यान विषय से भटक सकता है। मतलब कि आप अनुच्छेद लिखते समय ये याद रखना है कि अगर आपने किसी ऐसे कार्यक्रम के लिखा है, मान लीजिए आपने रिपोर्ट लिखा है कि किसी प्रोग्राम के लिए, तो ये उसी के बारे में होना चाहिए, ये ना कि आगे चल के उसमें कोई पढ़ाई के अकॉर्डिंग लिखा जाए। तो ठीक है, वही विषय होना चाहिए, नहीं तो उससे भटक सकता है ध्यान जिसे पढ़ने वाले का। लिखते समय यदि विषय से संबंधित कोई सूक्ति अथवा कविता ध्यान में है तो उसे भी लिखा जा सकता है। इसमें अनुच्छेद रोचक और प्रभावशाली होगा। अगर आप किसी टॉपिक के ऊपर लिख रहे हैं उसके बारे में अगर आपको कुछ अच्छी विचार आए कि उसमें कुछ कविता की पॉइंट डाली जाए जिससे और अच्छा लगेगा तो आप उसे लिख सकते हैं। अनुच्छेद को और अच्छा बनाने के लिए कुछ अंग्रेजी शब्दों जैसे टेलीविज़न, कंप्यूटर, फ़ोन जैसे शब्दों का भी इस्तेमाल किया जा सकता है। तो वो अच्छे अनुच्छेद बनाने के लिए इंग्लिश वर्ड का भी प्रयोग कर सकते हैं आप लोग। नेक्स्ट पॉइंट है, अनुच्छेद की समाप्ति में उनके निष्कर्ष की स्पष्टता होनी चाहिए। पढ़ने वाला बिना किसी परेशानी के अनुच्छेद का निष्कर्ष समझ सके, तो निष्कर्ष भी अच्छे तरीके से आपको बनाना होता है। ठीक है, ये क्वेश्चन भी यहाँ कंप्लीट हो चुका है। और इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आपका बनता है अनुच्छेद लेखन के प्रकार। अब इसके प्रकार क्या है तो निम्नलिखित होते हैं, एक एक करके हम इसके बारे में भी देखेंगे। ठीक है, किसी भी विषय पर लिखने से पहले पैराग्राफ लेखन के प्रकारों को जानना आवश्यक है। इसलिए पैराग्राफ लेखन के विभिन्न प्रकारों को समझने के लिए, लिए नीचे दी गई जानकारी की जांच करें।
मुख्य रूप से अनुच्छेद लेखन का चार प्रकार के होते हैं, अर्थात तो ये चार प्रकार के होते हैं, ये आपको चार प्रकार यहाँ दिख रहे हैं, इसके अकॉर्डिंग ही आप लिख सकते हैं। तो पहले सबसे पहले मैं आपको वर्णन करना होता है किसी भी चीज़ का। तो देखिए इस प्रकार का लेखन मूल रूप से विषय का वर्णन करता है और पांच इंद्रियों को आकर्षित करता है। तो किसी भी विषय का वर्णन किया जाता है फर्स्ट में। सेकंड में देखिए इस प्रकार का लेखन मूलक किसी कहानी या स्थिति का वर्णन होता है, इसमें एक क्रम शामिल होता है, इसमें किसी कहानी या किसी स्थिति का वर्णन होगा। थर्ड में जो व्याख्या देखिए इस प्रकार का लेखन किसी चीज़ की परिभाषा इन अनुच्छेदों पर बहुत अधिक शोध की आवश्यकता है। ये मतलब किसी चीज़ की परिभाषा करते हैं, उसकी व्याख्या करते हैं, उनके शोध के बारे में उनकी जानकारी हासिल करनी चाहिए। जो इसका फोर पॉइंट है प्रेरक, इस प्रकार के लेखन का उद्देश्य दर्शकों को लेखक के दृष्टिकोण को स्वीकार करना है। इसका उपयोग अधिकतर शिक्षकों द्वारा मजबूत तर्क प्रदान करने के लिए किया जाता है। तो आपको समझ में आया, जो टीचर द्वारा इसके जो आपके शिक्षक द्वारा मजबूत तर्क प्रदान करने के लिए किया जाता है, इसका प्रयोग ज़्यादातर। तो यहाँ तक इसके इस प्रकार थे, आपको समझ में आ गया, शॉर्ट है। अगर आप चाहे इसके प्रकारों को आपको ये पॉइंट हेडिंग समझ में आ गया, इसको बना के और अपने तरीके से अच्छे से एक्सप्लेन कर सकते हो उदाहरण के द्वारा भी, ठीक है। और इसके बाद देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन आता है अनुच्छेद तथा पल्लवन में अंतर। इसमें अंतर क्या है तो ये हम आपको देख लेते हैं। सतही रूप में तो अनुच्छेद तथा पल्लवन दोनों समान दिखाई देते हैं क्योंकि दोनों का आकार छोटा होता है, लेकिन आंतरिक रूप में दोनों में पर्याप्त अंतर है जो निम्नलिखित है। देखने में तो दोनों समान है लेकिन अंतर भी कुछ आंतरिक रूप से जो निम्नलिखित होते हैं। फर्स्ट एंड सेकंड पॉइंट ये देखिए, एक, एक तरफ ये आपका अनुच्छेद है, दूसरी तरफ ये है, ठीक है। अनुच्छेद किसी भी, किसी भी रचना का एक भाग होता है जिसमें मुख्य विषय को पुष्ट करने हेतु तथ्य दिए जाते हैं। तो अनुच्छेद में क्या होता है, किसी भी रचना के किसी भी एक भाग के विषय के बारे में आपको जानकारी दी जाती है। इसमें देखिए पल्लवन पर्याय किसी लेखक की प्रसिद्ध पंक्ति, लोक लोककृत्य, सूक्ति अथवा श्रुत वाक्य आदि का लिखा जाता है। तो इसमें जो लेखक की प्रसिद्ध होती है ना, लेखक के अकॉर्डिंग बात की जा रही है, उनकी श्रुत वाक्य ये सब लोकप्रिय ये सब लिखे जाते हैं। इसके बाद देखिए अनुच्छेद लेखन में आत्मकथात्मक शैली का प्रयोग भी किया जाता है, इसमें इसका प्रयोग किया जाता है, इसमें इसका प्रयोग नहीं किया जाता। तो आपको समझ में आ गया। जो इसका थर्ड पॉइंट है, अनुच्छेद लेखन में आत्मकथा शैली का प्रयोग भी किया जाता है, इसमें नहीं, ये सेम है, रिपीट हो गया। अनुच्छेद लेखन में किसी भी काल का प्रयोग किया जा सकता है, इसमें किसी भी काल का प्रयोग किया जा सकता है। पल्लवन में सिर्फ वर्तमान काल का प्रयोग किया जाता है, इसमें जो अभी चल रहा है ये अभी के प्रयोग में और अनुच्छेद में किसी भी समय का प्रयोग किया जा सकता है। देखिए अनुच्छेद एक ही पैराग्राफ में लिखा जाता है, इसमें एक ही पैराग्राफ में लिखा जाता है। इसमें देखिए पल्लवन में एक से अधिक अनुच्छेद हो सकते हैं क्योंकि पल्लवन का आकार अनुच्छेद से अपेक्षाकृत बड़ा होता है, इसमें बहुत सारे हो सकते हैं, इसका आकार बड़ा होता है। तो ये गाइस यहाँ पर इस क्वेश्चन का आंसर था जो कि फाइनली यहाँ खत्म हो चुका है।
अब आने वाली जो आपकी नेक्स्ट वीडियो में क्लासेस में जो आपके डायरी के अकॉर्डिंग क्वेश्चन की बात की जाएगी, और इसमें जो हमने आपको एक ये अंतर वाला क्वेश्चन बता दिया है और इसके प्रकार बता दिए, और प्लस अनुच्छेद लिखते समय आपको किन किन बातों का ध्यान रखना चाहिए ये आपको बता दिया। इसके बाद आपको ऊपर हमने इसकी विशेषताएं भी बता दी, महत्व भी बता दिए, और इससे आप समझते क्या है, ये होता क्या है, इसकी परिभाषा, इसका अर्थ, ये सभी हमने बता दिया। तो वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेयर कीजिएगा। अगर आप इस वीडियो को परचेस कर सकते हैं, अगर आप चाहें तो हमारे व्हाट्सएप पर कांटेक्ट करके एक दिन में ही आप वीडियो को अच्छे से याद कर सकते हैं और समझ सकते हैं। तो वीडियो को शेयर कीजिए। Thank you.